नमस्ते और Elliott's Crypto Corner के एक नए वीडियो में आपका स्वागत है। रोजाना Crypto के बारे में जानने के लिए हमारी वीडियो को देखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करें। आज सुबह हमने बुल के बारे में पोस्ट किया था। आज वे हरे भरे दिख रहे हैं, तो हम वैसा ही देखना चाहते हैं। हाँ, इसके अलावा हमारे पास आपके लिए साप्ताहिक अपडेट है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, हम आज सभी कॉइन की चर्चा करेंगे, हर हफ्ते की तरह। तो कृपया ध्यान दें। हमें उम्मीद है कि आपका अच्छा वीकेंड रहा होगा। अब हम सोलाना पर बात करते हैं। हमने यहाँ एक अच्छी सेटअप तैयार की है और यह काफ़ी उम्मीदवार लग रही है। हमने वन-टू पैटर्न तक पहुंच गए हैं और अब हमें इस क्षेत्र में महत्वपूर्ण उच्चतम चलन की उम्मीद है। अगले एलटीसी की ओर बढ़ते हैं। हालांकि ये हाल ही में ट्रेंडलाइन से बाहर निकल गया है, लेकिन इसका कोई महत्व नहीं है क्योंकि हमने लक्ष्य बॉक्स में प्रवेश कर लिया है। हमें आगे की उच्चतम चलन की उम्मीद है और अगला लक्ष्य एक सौ उनतीस है। अब हम बीटीसी पर चर्चा करते हैं। ये लक्ष्य बॉक्स में आगे बढ़ रहा है। हमें देखना होगा कि यह कैसे विकसित होता है। हम इसे ध्यान से देखेंगे और देखेंगे कि क्या होता है। अब हम इथीरियम क्लासिक ETC पर देखते हैं। यह अभी भी लक्ष्य बॉक्स के अंदर है और हम देखेंगे कि यह कैसे विकसित होता है। हमें आगे की उच्चतम चलन की उम्मीद है, संभवतः 15 सेंट के पर्याप्त रेंज तक पहुंच सकती है। एएमएक्स के लिए हमारे पास यहाँ एक लक्ष्य तीर था और इसकी वैल्यू बहत्तर या बासठ सेंट हो सकती है। हर स्थिति में हमें ये देखने की उम्मीद है कि यह एक रेंज में प्रवेश करेगा। इसने एक रेंज बनाई है और अगर इसका ब्रेकआउट होता है तो इसमें काफ़ी महत्वपूर्ण चलन हो सकता है। हालांकि ये ध्यान देने योग्य है कि इस तरह के सिक्कों में निवेश करना जोखिमपूर्ण हो सकता है क्योंकि प्रतिशत लाभ या हानि काफ़ी अधिक हो सकती है। अगले हमारे पास पावर है। हम उम्मीद करते हैं कि यह शून्य दशमलव आठ आठ सात स्तर से ऊपर जाएगा और अगले चलन में यह अठारह से बीस सेंट के द्वारा काफ़ी ऊपर जा सकता है। अब चलिए एक्सआरपी की चर्चा करें। हमें यह उत्कृष्ट नहीं लग रहा है। हम मानते हैं कि यह एक सुधारात्मक चरण में है और एक्सआरपी के लिए ये बावन से पचास सेंट के मार्ग तक जा सकता है। यहाँ एक डबल टॉप की संभावना है और फिर हम उसके गिरावट की उम्मीद करते हैं। यही हमारे वर्तमान विश्लेषण के लिए है। अगर आपके पास कोई सवाल है तो पूछने के लिए हमसे पूछें। कृपया अपना वांछित कैलेंडर टिप्पणियों में छोड़ें और हमें एक लाइक दें। धन्यवाद और आपको सोमवार अच्छा हो। अलविदा।